तो लाक इंसेक्ट आज का हमारा टॉपिक है जैसा कि आपको दिख रहा है तो लाक कीट इंग्लिश में लाक इंसेक्ट इसका पहले नम्मर तो क्लासिफिकेशन देख लेते हैं जैसा कि आप देख पार हैं सबसे पहले क्लासिफिकेशन दिया है तो क्लासिफिकेशन जैए और इसके बाद दूसरे नम्मर पर आप देख पार हैं बर्ग क्लास कौन सा है इसका बर्ग है इसका इसका वंस कौन सा है तेरी गोटा ठीक है और गाने या ओर्डर कौन सा है हैमिप टेरा और इसका फैमिली कौन सी है और इसका वंस इसका वंस कौन सा है और इसका प्रजाती या इस्पीसिस कौन सी है लग्का तो इसका साइंटिफिक नेम क्या हो जाएगा सिवा बता जाएगा इसका बैग्यानिक नाम क्या होगा तेरी गुड लेसी फर लखा इसका बैग्यानिक नाम जीव बैग्यानिक नाम बनेगा ठीक है आगे चलते हैं यह आगे दब देख पा रहा है लिखा है लाक कीट लाक कीट का जीव जो है वेक्यानिक नाम जो लेसी फर लखा या फिर टेकार्डिया लखा दो है कुसम इफियादी के प्रक्षों पर रहता है तो इसका जो पालन है या यह जो रहता है वह олодबैर बबूल पलास खेर पीपल अरहर कुसम अधि प्रक्षों पर जीवन या पर करता है या परला जाता है आगे लिखा है आगे है जीवन चक्रिस का लाइफ शाइकल जैसे कि हमने दीमक में भी देखा था मुझे कौन बतायागा जरह बताएं इसमें कौन सा वो पाया जाता है कायांत्रा वो कायांत्रा जो है इसमें देखने को मिलता है अपता इसका अब बाकी लोग म्यूट हो जाए प्लीज एक अकेला ओनली सिंगल रहेगा बाकी लोग म्यूट हो जाए प्लीज वो आगे है इसके जीवन चक्र में तीन अवस्ताइं होती है इसका मतलब है इसमें मतलब है इसकी बाद में थोड़ा अच्छे पॉइंट है बन चाहरा है मादा इसका जो फीमेल होता है वो जो है उसमें क्या-क्या होता है कैसे काम करता है वो दिख रहे हैं तो जो फीमेल होता है लाग कीट का तो मादा कीट जो है लैक सेल के अंदर 200-500 अंडे देती है एक कोशन भी पूछा गया है कितने अंडे देती है तो लैक्सेल क्या होता है थोड़ी दिर मैं अभी बताऊँगा आपको 200-500 अंडे देती है मादा जो है नर से 3 गुना जादा बड़ी होती है ये भी आपको दियान रखना है वा एक इस्थाई जीवन ब्यतीत करती है इस्थाई जीवन क्या होता है ये भी मैं बताऊँगा थोड़ी दिर पास मादा में सिर बक्ष वा उदर इसपस्ट नहीं होते हैं तीनों की तीनों चीज़ें जो है बडिक पार्ट इसपस्ट नहीं होते हैं पंक आखें एंटियाधी भी अलप विक्सित होते हैं ये भी नुट कित नॉप से उप्वाँग में थ्यानरा मॉद्ध में नहीं होते, नर कीत में विक्सित होते हैं इसमें शरीर भी जो है तीन विवाजित रहता है एक जोड़ी पंक होते हैं और तीन जोड़ी पैर होते हैं जो कि इंसेक्ट के मुख्य लक्षण हैं हम पढ़ चुके हैं पहले इसके बाद लेक्षण क्या होता है स्थाई जीमन क्या होता है वो सब चीज अपन अब आगे डिसकस करने वाले हैं तो डिटेल में हम आगे देखेंगे लिखा है मादा जो है अक्टूबर बाद नवंबर में और तथा पुना जून बर जुलाई में अन्ट देती तो डो टाइम अन्ट देती है अक्टू गर नवंबर में और जुन इसमें की वेजीन होता है जादा मात्रा में दिहान रखना है वेजीन इसको दार दिस्थावित करता है अपनी तवची गरंती से निम्प तीक है वो जो सरीर के चारों और जम जाता है इस परकार निर्मित रचना लैक सेल कहलाती है देख यह इसका क्या मतलब हुआ इसका से रेगृर से पधार्थ निकालेगा यह पधार्थ को क्या करेगा अपनी चारों ऐसको हम पोल रहे हैं लाक कक्ष कलीर हैं लाक कक्ष केला कौक हुआ अब लाक कक्ष में चार शित्र है आच them to warehouse इसांस लेने के लिए एक मुख का को गया तो कुल मिला के लिए दीखने को मिलेंगे दीखिए दो सवसन के हो गए एक मुख का हो गया और जो है एक गुदा का हो गया उटसल दन के लिए तो चार प्रकार के जो है इसमें शिद्र दीखने को मिलेंगे ठीक है कि आगे चल तुछ इस प्रकार यहां लिखा है लाख इसमें लाख कक्ष में चार छित्र होते हैं दोस्वासन एक मुख और एक गुदा छह से आठ सब्ता बाद इस निम्प में तीन बार मोल्टिंग होती है वह इस्थाई जीवन शुरू होता है देखिए इसमें एक नया इस्पेशल फीचर यह है या इसका नेचर यह है लाख इंसेक्ट क्या करता है तीन बार जब उसमें मोल्टिंग हो जाती है छे से आठ सब्ता बाद तो वह क्या करता है पर्मनेंट लाइफ जीना स्टार्ट कर देता है मतलब कि इस्थाई जीवन जिसको हम बोलते हैं मतलब एक जगा पड़ा है त लीवन मता पंधर फॉर्फ हूथ जुद की णरओने में सक्थमॉत आता यह क्या लैक रसजो है लएक से बाहर निकल हाता है जैसे माल लीजिए अगर यह नहीं है और फीमेल कें अंदर करती है यह आपको ध्यान रखना है तो इसमें लिखा है चुकि नर ही उड़ने में सक्षम होते हैं आता यह लाग कक्ष से बाहर आते हैं मादाओं से मैथून करते हैं ठीक है मैथून के पश्चात यह मर जाते हैं तो कि मेल का भी ज्यादा खास रॉल नहीं है इसमाली जी सभी मैथून कर लेगा मैथून करने क्याथ यह नर को कई ज्यादा फूने नहीं मतलब जनर करें पर ऊदूर अगे चलते हैं कि आगि आगे अब देख पा रहा है लिए और के लाग कक्ष लम्बे वा सिगारा कार के सिगार से ङक्त होते हैं जबकि मादा के लाग कक्ष गोल होते हैं अच्छा इनको पैचान रहें से है आगर यह गोल होगा तो गोल महलगो जता है यह मया रोल हिस्ट है और कि अगर लंबा है इस टाइब तो यह सब्सक्राना पर जाइब लोए जता ह हमना जाओ are सब्सक्राइब को हो अगर करे के दो लोग डाद हो जाए आगै और जते हैं मार में पैर उपस्तित होते हैं यह आपको ध्यान रखना है निम्फ में तो नर और मादा दोनों में ही होते हैं ठीक है बाद में यह हट जाते हैं ठीक है बाद में कब अटते हैं वो भी अपन डिसकस करने वाले हैं दूसरा पॉइंट है लाग कीट में पारो मेटा बोलस मतलब की इनकंप लेकिन जब पहली बार नर मजधा होती है अपने पेर भी त्याक देते हैं एंटीना भी त्याक देते हैं लेकिन फिर क्या होता है किंटू नर्म दोपाल में इसल्ए सम captiv verstehen के देखते हुए आगे लिख पाई जाती यह ढ drawn Nik दें संढस्टया यह यहां कि रेजिन का भी हमने देखा तो लार गरंग से आगे लिखा है लाक कीट जो है बीवी पेरस या जरायो जो होता है अब यह थोड़ा का ध्यान देना है यह बीवी पेरस क्या होता है और एक वाल लिखाए सब्ध अंड से सुप्रजा क्या ओवी बीवी पेरस तो यह दो तीन टर्म हैं सब्द हैं इनको मैं आपको बताता हूँ बढ़े अच्छे से समझना देखिए यहाँ पर तीन सब्द हैं बता देता हूँ एक बनट एक सब्द है जिसको हम बोलते हैं ओवी पेरस एक सब्द है ऑबी पेरस तो इन दोनों का पहले मतलब समझेए ओबी पेरस मेंज क्या होता और बी बी पेरस मेंज क्या होता है NOW सब्सक्राइब अप एड़िदें फॉर। इसे इसे देने वाले अड़ेड थिश्वत तो लिख लेना आप सका हो तो तो ओभी पेरस मतलब अंडे देने वाले जीव और बीबी पेरस मतलब शिशू देने वाले जीव क्लियर हिंदी में बीबी पेरस को हम जरायोज बोलते हैं और ओभी पेरस को हम अंड शिशू परजक बोलते हैं कि विभी पेरस तो हो गया अंडे देने वाले जीव एक वर इन दोनों का एक कॉम्बिनेशन होता है तो वह भी देखा देता हूं उसको हम बोलते हैं ओव विभी पेरस जो कि यह जहां पर देख रहा है आपको एक सब्द ओव विभी पेरस यह एक्चुली में दोनों सब्दों से मिलकर बना है कि इसमें एक अलग नेचर देखने को मिलता है ना तो अंडे मिलते ना सिसु मिलता है इसमें मिलता है पून आपको आपको मादा जो है पूंभी पेशीं सु सु एक अंड देती है इसका ये मतलब होता है अंड शिस्व प्रजैक बोलते हैं तो ओवी पेरस मतलब क्या है अंड प्रजक्ट और बीवी पेरस मतलब जरायूज और ओवी बीवी पेरस मतलब है अंड शिशू प्रजक्ट क्लियर यह पूर्ण विक्षित सिसु युक्त अंडे देगी मादा उसको ओवो बीवी पेरस कहेंगे क्लियर तो तीनों टर्म क्लियर हैं अगे चलते हैं आगे लिखा है मादा कीट आकार में नर्शे तीन गुना बड़ी होती है हम उपर पहले भी डिसकस कर सुके हैं यह अब आगे लिखा है मादा के द्वारा जो है निसेचित और आने से चित दो प्रकार के अंडे देजा देखो मैं बात क्लियर कर दूँ फर्ट में देखने को मिलेगा जब मैं मधुमक्की पढ़ाओंगो जब मैं डिसकस डिटेल में कर लूँगा इस चीज का ठीक है ऐसे लिखा है जिससे नर्वा मादा कीट निकलते हैं तो अलग अलग निकलते हैं निसेचित से अलग निकलते हैं और अनिसेचित से अलग निकलते है यह मधुमक्की में ही हम डिंटियल में समार। मधुमक्की जब हम पढ़ाएंगे दोनों चीजे मैं बता दुerapi इंद ओधा है उन से कौ भाइय मंद्पन होता है। कौण बनता यू सानी नर बनता यू सारी अब लिए इतना ही बहुत है। नहले होते हैं। अब इसका है बेदने वाले मतलब छेदने वाले एक ही बात होती है छेदना और बेदना अलब पहले वो टक्स करेगा और फिर सक कर लेगा ठीक है समझ पा रहा है अब लाइक मतलब मत्यर लाइक मत्यर कर दें वह पहले डेगा पढ़ फिर सक कर लेता है ठीक है यह गर आप यह हमारा आगे चलते हैं इकोनोमिकल इंपॉर्टेंस अगला बचाय आर्थिक महत्विश्वु कि लाक कीट का दूर्ड का हमारे जीवन में क्या आर्थिक महत है क्यों हम इसको पालें क्या इसके वेनिफिट है ठीक है तो आगे देख लेते हैं बिश्व में सरवादिक लाग उत्पादन भारत करता है खुशी की बात है सबसे ज़्यादा वो भी पूरे बिश्व कर 70-80% लाग उत्पादन करता है ठीक है भारत में देखने नम्मर पर है ठीक है तो पहले नम्मर पर जहरकंडे दूसरे नम्मर पर मध्यप्रदेश है यह भी अच्छी बात है फिर आगे शलते हैं भारती लाग अनुसंधन संस्थान अब यह मैंने पढ़ाया है अगर याद हो तो इसका फुल-फॉर्म कोई बताएगा जरा क्या होत हैं यृवरी दूस nya सब्सक्राइब करें साभेरत कि मतलब यह मैं घरारकंड में राची टे जू है जहरकंड की राजदानी बाइब चेम मैंने तो डिसकस करा ही था एक दिन आपसे आगे लिखा है अब इसकी जो कैटिग्री है वो अलग अलग होती है लाग की वो डिपेंड करता है वो कैसे बनाई गई यह तो सबसे पहले लिखा है पेड़ों की साखाओं से जब कुरेद कर लाग बनाते हैं उसको दाना लाग दा असुद्धी होती है वो पीछे चोड़कर कपड़े द्वारा च्छन जाती है जिसे हम बोल फिर क्या करते हैं जिस लाग को छड़ों में बदला जाता है और उसे सेलक कहते हैं कुल बिलाके यहां पर दो टर्म आ रहा है एक टर्म तो यह है कि दानेदार लाग आपसे जो असुद्धी है वो निकाल दी जाती है और इसको छड़ों में जब बदल लिया जाता है तो इसको हम क्या बोलते हैं सेलक बोलते हैं क्लियर आगे ठीक है आगे लिखा है कि लाग का महत्वपून घटक रेजीन है यह बहुत ज्यादा इंपूर्टन कोरिशन पूचा जा है कि अधिए सबसे च्परण सेोगत ने चल्ण करता है जो लोग कहीं देखता है ना कि विखेंड़ ऑद्हाटों को सेल कननी किया जाता है बारी में अधित्ते हाण सर्फों रिकॉट बनाने में बटन्लिश्य चूनाहे बनाने मैं लग का उप्यूग किया जाता है आपने देखा होगा कभी कभी वो डांक वाली रहें वो लाक लगा रहता है देखा ना उसको डांक डांक देखने कभी हाँ तो यह इसमें यूज किया जाता है ठीक है आगि चलें भादगर्स में लाक वत पादन का लगभग 90% रंगीनी फसल मतलब कलरफुल क्रॉप से और 10% कुसुमी फसल से पैता होता है मतलब कि 90% कलरफुल जो फसल्गे नंपर जो लाक वत पादन किया जाता है और 10% कुसुम वाली फसल आज उन्से प्राप्त होताña ठीक है आगे कुछ नहीं है आगे इसका संगतन है लाग का संगतन मतलब अब आप जैसे कि आपने पढ़ाई है कि किससे मिलकर वो बना waarतों के बारे में जनकर इए और उसमें भी यह बताया गया है कि कौन सा प्ढ़ात कितनी मात्राम पाया जाता तो आप देख पा रहा है सबसे पहले लाग के घटक हमारा टप्रफ है और इसमें लिखा है कि रेजीन सबसे जादा मात्रा में आप देख पा है उसका परसेंटेज सबसे जादा है आप से कोशन पूछ लिए कि लाग के गटक में सबसे जादा मुख क्या है तो क्या है कुण सबसे जादा पाए जाता है वेरी गुड आगे लिखा है रंगीन पदार्थ रंगीन पदार्थ किता है 10% मॉम किता है 6% मॉम है और इसके बाद गोंध किता है गोंध भी होता है 5% और इसके बाद क्या सरकरा सरकरा सुगर तो 4% सुगर है ठीक के लिए रहे यहां तक आगे चले हैं ठीक है अच्छा इस पेज का स्क्रीन सोट ले लिए तो आप लोगों ने नहीं लिया तो ले लो ज़रा चलिए अब आगे चलते हैं अगला आगे इसमें कुछ नहीं बचाया जाता है बस दोड़ा सा और बचाया है नाकि दीमक्त हमने कल डिसकस करी लिए यह बचाया है लाकै की किस्व भची है कित्ते प्रकार की लाक जो है बहुती है और उसके कैला कच्छन होते हैं खेर इक तरब लिखा लाकै की किस्म और एक तरब लिखा है उसके लक्षण चुश्व लगाए अब इसवीच्वेश चारों होती है यह अ twenties ac पहला कौन सा है एरी लाक दूसरा इस्टिक लॉक तीसरा दावना लाक चौथा धूल लाक पांच बाइब चपड़ा लाक ठीक है चुदाल लेना अगर दिख नहीं रहा हो तो है कि आपको मैं बता दू एक सीजूर तेभिए एंडरी लाक छो बोलते हैं जब कच्छी अबस्था अट फसले लें से पहले काट लीजादिम मतलब कि फसल पकी नहीं है उस से पहले जाब लाक नाठी humor में हटा दूग जो को जी अरी लाक बोलते हैं कच्छी अबस्था जब एंग में लाग की कच्छी अबस्था को कच्छी अबस्था यह इसकी बाद अब इस विक वे लाक शीए this विसर को गोलता है तो पति दूआद21 000 बहुद उसको हमने इस्टिक बोल दिया और टहनियों से छुटा करके और उसको दोकर साफ करने के बाद जो हमें मिलती है उसको हम बोल देते हैं दाना लाक ठीक है और इसके बाद दाना लाक को जब हम पीस लेते हैं और उसका चून बना लेते हैं तो उसको हम बोल देते हैं धूल ला आज के लिए यतना ही ठीक है यह बाकी कहा हुआ है